Hello and welcome to Bollywood वाला, I am Sunup दोस्तों हाली में शाहिद कपूर गए थे एक अवार्ड फंक्शन पर और खबरों की अगर माने तो शाहिद कपूर वस प्रोमिस्ट एन अवार्ड बाइदे अवार्ड और अर्गनाईजर्स अब कुछ कारण वर्ष उनको ये अवार्ड नहीं दिया गया at the last minute because of which शाहिद walked out of the ceremony अब मेरा simple सा सवाल ये है क्या शाहिद कपूर एक अवार्ड फंक्शन पर अवार्ड फंक्शन देखने के लिए गए थे दर्शक बनके नहीं वो इसलिए गये थे ना क्योंकि जैसे खबरे कह रही है कुछ ना कुछ तो arrangement हुआ होगा he must have been promised the best male actor award by the organizers इसलिए तो वो गये थे अवार्ड फंक्शन पर बंधन के नहीं तो क्यो time waste करने जाएगा अवार्ड फंक्शन देखने का शौक तोड़ी हो शाहिद कपूर को तो इस तरह बुला के फिर बाद में decide करना कि उनको अवार्ड नहीं देना है मतलब insult हुआ न ये तो गोर insult हुआ अब दोस्तो मैं अवार्ड की जो सच है उससे आपको वाकिफ कराता हूँ सबसे पहली बात आज के जमाने में कोई भी अवार्ड रियल अवार्ड नहीं होता है अब सिंपल सा चीज ये है आज के तारीख में अगर कोई अवार्ड फंक्शन पर आपको बड़ा सूपरस्टार या बड़ा कोई popular A-list आक्टर चाहिए तो उसको अगर आप अवार्ड दोगे तो ही वो आएगा ने तो दर्शक बनके आज के जमाने में कोई नहीं जाएगा यार अवार्ड फंक्शन पर तो होता है यू और्गनाइजर पहले फोन लगाता है एक बड़े स्टार को उनको बोलते सर हम लोग का अवार्ड फंक्शन आ रहा है ये डेट पे क्या आप आओगे तो स्टार उनको पुछता है यार क्या मुझे एक अवार्ड दोगे और्गनाइजर बोलता है हाँ सर जरूर दूँगा मैं तो स्टार बोलता है हाँ तो फिर समझ लोग पका मैं आ जाओंगा आपकी अवार्ड फंक्शन पर यार ये होता है वन टाइप अट अडेस्टानी अब दूसरा होता है और्गनाइजर चाहते है कि यार स्टार उनके अवार्ड फंक्शन पर पर्रफॉर्म करें यूनो जब एक स्टार पर्फॉर्म करना होता है स्टेज पर कि चार्जर इन क्रोर्स तो अवार्ड फंक्शन वाले लोग के पास इतना बजट तो होता नहीं है तो लोग क्या बोलते है स्टार को बोलते सर आपको एक बड़ा अवार्ड देंगे लेकिन बदले में थोड़ अवार्ड देना जरूर तो हो गया वापस स्क्रिप्ट हो गया स्टार आता है पर्फॉर्म करता आवार्ड लेता है घर जाता है सभी खुश अच्छा पॉप्लरियरेटी सबको मिलता है अब जब ऐसे अंडरस्टैंडिंग होता है तो कैसे आप समझोगे कि अवार्ड रिय अगर उनको best male actor in the popular category award दिया जाएगा तो आपके उपर वापस वही twitter पर पुरा drama खड़ा हो जाएगा कि क्यों शाहिद कपूर को कबीर सिंग के लिए अब बात करते हैं कबीर सिंग के बारे में excellent business at the box office मतलब 280 crores is not a joke is not a joke मतलब वह फिल्म को repeat value मिला है बहुत सारी लोगों ने बार बार जाके वह फिल्म को देखा है यर and the film has been immensely loved by everyone in the country इसको केते है popularity for that popularity for the amazing performance at the box office Kabir Singh deserves an award second Kabir Singh was released on not Eid not Diwali not holy not Christmas Eid Diwali holy Christmas पर release नहीं हुई है Kabir Singh it was released on a working day and also if you remember Kabir Singh जब release वाथ तब World Cup चल रहा था जहां पर India super performance कर रहे थे वो टाइम पर एक film को release करके उसको इस कदर हिट बनाना मतलब it only speaks about how superbly well loved and very well popular the film is here मतलब इस फिल्म को बहुत स्ने और बहुत प्यार मिला audience है वो popularity के लिए वो जजबे के लिए Kabir Singh को एक award मिलना चाहिए number three Kabir Singh में जो शाहिद Kapoor ने acting किया है ना super native ब्रिलियंट period इसके आगे कुछ बोलने की जरुत नहीं है वो character को उन्होंने जिया है excellent performance of Kabir Singh by शाहिद Kapoor और वो excellent performance के लिए शाहिद Kapoor deserves a popular category award चाहुता यह जो negativity चल रहा है ना Kabir Singh के उपर यह वो feminist लोग का चाल है यार feminist लोग आते है सुबह सुबह बैठते है यार कोई मुद्दा उनको मिल जाते है उसके उपर लोग चर्चा करते है डिसकस करते है डिबेट करते है और उसको इसको इस कदर बड़ा बना दिता है जैसा that is the real issue नहीं यार it is not the real issue अगर out of context किसी भी चीज को आप लोग उठा के उसके उपर बवाल करोगे न तो उसका मतलब नहीं कि यार ये real issue है मतलब feminist लोग को जब कभीर सिंग किसी लड़की को मारता है तो problem है भाई कियार आभी मारती है ना शाहिद कपूर को तभी किसी को problem नहीं था तभी क्यों नहीं बोला यार इसाब बराबर फिट्टूस हो गया तभी तो आपको problem नहीं था यार जब 3 idiots में बलातकार की ओपर joke बनाया जा रहा था rape jokes चल रहे था तभी किसी को problem नहीं था सभी लोग तालियावा जा रहते हैं लेकिन शाहिद कपूर का character कभीर सिंग कभी किसी लड़की को मारता है तो आपको problem है बाई ऐसे भी लोग होते है तेरा people who are flawed जो लोग मारते है अपने औरतों को औरत को problem है तो वो react करें कि यार finally it's a film यार आप एक फिल्म को एक entertainment के नजर से देखो ना ऐसा है तो यार Sanju जेसे film में जिसमें Ranbir Kapoor ने लाजवाग काम किया उसको भी मतलब क्यों वावाई मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए मतलब यार उसमें क्या बोलता है Sanju had more than 300 girlfriends then you should be saying he's glorifying that यार ये जो चीज जो feminist लोग ने चला है अना Kabir Singh के किलाफ it is absolutely nonsense saying that yeah this film glorifies beating and physical assault and abuse and this and that it's absolute nonsense film finally होता है entertainment के लिए out of context आप एक scene को निकल के नहीं discuss कर सकते हो totality में देखो people have loved Kabir Singh और वो लव के लिए Kabir Singh deserves an award and feminist can go to hell it's as simple as that मेरे हिसाब से शाइद कपूर deserves to sweep every single popular category award that of best male actor at every single award function सब्सक्राइब को फिक्स्टी होता है क्या बोल सकते है but according to me शाइद कपूर really deserves an award excellently well done शाइद looking forward to jersey now this is Sonup signing off bye bye